गोपू नाम का ये भैंसा तपस्या में लीन होता है। तभी पीछे बैठा ये शेर अपने भाई बाबूलाल को बोलता है, थोड़ा आगे जाके तो देखो ये भैंसा ज़िंदा है या नहीं। भाई की बात को सुन के बाबूलाल चार कदम आगे आता है और जैसे ही गोपू को छूता है, गोपू उचक जाता है। उचकते ही गोपू बोलता है, कौन है बे बोसरियल वाला जिसने मेरी तपस्या को भंग किया? अगर आगे से मेरी तपस्या को भंग किया तो तुम लोगों की कब्र को मैं यही खो डालूँगा। इधर डर के मारे बाबूलाल चुपचाप दूर आके बैठ जाता है। भैंसे के डर से भागते हुए बाबूलाल को ये हाइनास देख लेते हैं। तभी चादर नाम का ये हाइना बोलता है, शेर भाई, आज आपने मेरी गर्दन को शर्म से झुका दिया। छी छी छी। चादर के जाते ही पांडु नाम का ये हाइना निकलते हुए बोलता है, आज भाभी जी को ज़रूर बोलूँगा कि वो कोई और मर्द देख ले। फिर पट्टा नाम का ये हाइना आता है और बोलता है, तुम्हारी जगह मैं होता तो उस भैंसे को खड़ा ही नहीं होने देता। एक के बाद एक एक के बाद एक हाइना की फटकार सुन के बाबूलाल की आंखों में बेहोशी छा जाती है और शर्म के मारे बाबूलाल बिना आंसू के रोने लगता है।